वार्डों की जांच पड़ताल करते हुए हमारा कारवां पहुंच चुका है शहीद भगत सिंह वार्ड की तरफ। शहीद भगत सिंह के द्वितीय वार्ड में हम खड़े हैं। यहाँ पर जनता मौजूद है, उनसे भी बात करेंगे, उनसे सवाल लेंगे कि आखिर उनका जो वार्ड है उसमें क्या काम हो रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहली बार शहीद भगत सिंह वार्ड यहाँ पर घोषित किया गया है। इससे पहले ये पंचायत थी, यहाँ पर प्रधान थे और जिला पंचायत सदस्य थे। लेकिन जब इस बार वार्डों की संख्या बढ़ाई गई तो शहीद भगत सिंह को स्थान मिला है और शहीद भगत सिंह वार्ड ये है। ये हम आपको पहले दिखाना चाहेंगे। ये रास्ता है, ये एक नाला है, किस तरीके से भरा हुआ है। पानी की आवाजाही इसी रास्ते से होती है। कूड़ा किस प्रकार यहाँ पर जमा है, ये इस बात को दिखाता है कि यहाँ पर जो पूर्व जनप्रतिनिधि थे, जिन पर जनता ने भरोसा भरोसा किया था और उन्हें अपने क्षेत्र की विकास की डोर हाथ में दी थी, उन्होंने क्या किया है यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं। हम लोगों से भी जानेंगे कि आखिर उनके क्षेत्र की समस्याएं क्या हैं, आखिर वो अपने जनप्रतिनिधि से चाहते क्या हैं। आने वाले चुनाव में अगर पार्षद के चुनाव होंगे तो वो किसे अपना नेता तो, नेता के तौर पर चुनने वाले हैं। हम बढ़ेंगे, यहाँ पर लोग हमारे साथ मौजूद हैं, कुछ लोगों ने दुकानें लगा रखी हैं, कुछ लोग यहाँ पर अपनी रोजी रोटी चलाते हैं, उनसे बात करेंगे। भैया क्या नाम है आपका?
विनय गुप्ता।
आप यहीं के रहने वाले हैं?
जी।
आपको पता होगा कि शहीद भगत सिंह वार्ड ये घोषित हुआ है जल्दी ही, इससे पहले पंचायत था। आप यहाँ के प्रधान जी काम वाम नहीं कराते थे क्या? क्योंकि जो हमने रोड देखी है काम दिखता नहीं है,
पता नहीं भैया इसके बारे में हम कुछ बता नहीं सकते क्योंकि अब साफ़
लेकिन गंदगी है इतना तो आपको पता होगा कि गंदगी है तो फिर
हाँ वो तो नगर निगम आती है तो मतलब नाला वाला साफ़ होता है।
कभी कभी हो जाता है।
हाँ।
अच्छा, अगर पार्षद के चुनाव होंगे तो आपको क्या लगता है कि नगर निगम ज़्यादा सक्रिय हो जाएगी यहाँ पर और अच्छे से काम होगा?
अब हम ये बता नहीं सकते भैया।
चलिए, वो कुछ बोलना नहीं चाह रहे कैमरे पर। आप भी यहीं के रहने वाले निवासी हैं?
हम यहाँ के नहीं है
आप यहाँ के नहीं हैं, लेकिन गंदगी तो आप दिखती है, लापरवाही।
रोडें टूट गई। लापरवाही का अब रोडें बनी है टूट रही हैं देख रहे हो।
चलिए और लोगों से भी बात करेंगे। आप भी यहीं के निवासी हैं? आप यहाँ के निवासी नहीं? चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर लोग कुछ बैठे हुए हैं, उनसे भी बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर यहाँ के जो मुद्दे हैं, जो समस्याएं हैं, वो क्या हैं। आइए लोगों से हम बात करते हैं। भैया आप यहीं रहते हैं, यहीं के निवासी हैं? यहाँ के नहीं, आप लोग यहाँ काम करने आए हैं, काम करते हैं, लेकिन आपको यहाँ क्या समस्याओं का सामना करना पड़ता है जब आप काम करते हैं? नाला है आपके सामने दिख रहा है, पूरा कीचड़ भरा हुआ है, पानी नहीं आसपास, क्या दिक्कतें सामना करते हैं आप?
आने जाने में दिक्कत होती है।
आने जाने में भी दिक्कत होती है, रोडें भी खराब हैं, यहाँ सफाई नहीं होती है, ये भी दिक्कतें हैं।
हाँ। हाँ।
आपको यहाँ के प्रधान के बारे में कोई जानकारी है क्या?
नहीं हमको नहीं है।
आप यहाँ के रहने वाले हैं, आप भी यहाँ के नहीं। देखिए यहाँ पर लोग ज़्यादातर जो लोग हैं वो मजदूर हैं, बाहर से आए हैं, वो लोग अपने रोजी रोटी के लिए यहाँ पर आते हैं। आप यहाँ के निवासी हैं, आपको यहाँ पर क्या परेशानियाँ दिखती हैं?
हाँ जी।
क्या जो पुराने जनप्रतिनिधि थे उन्होंने काम नहीं किया है?
परेशानियाँ का यही बस यही लेबर वेबर का काम करते हैं हम लोग यार।
क्या दिक्कतें आपको क्या यहाँ सामने आती हैं, क्या देखने को मिलती हैं दिक्कतें?
दिक्कतें का यही सब गंदा सब पड़ा है बस और कुछ होता ही नहीं है।
रोडें बनी हुई हैं, अगर हम अंदर भी जाएंगे तो वहाँ पर भी देखेंगे क्या रोडें सही से बनी हुई हैं लोगों के आने जाने के लिए?
रोडें तो बस ऐसे बनी बस बाकी ये देखो ये अभी पास होने वाली है, ये तो अभी बनी नहीं है, ये तो बनने वाली है नार की।
नालियाँ, नालियों की क्या स्थिति है, क्योंकि पानी एक बहुत बड़ी समस्या होती है जब ग्रामीण क्षेत्र में आप जाते हैं तो
हाँ तो नालियाँ गाँव के अंदर सब गंदी वंदी सब ऐसे हैं, ज़्यादा सफ़ाई वफाई नहीं रहती है।
सफाई नहीं होती है। आपको बता दें, अगर आपको जानकारी नहीं है तो ये अभी वार्ड घोषित हुआ है, यानी ये नगर निगम के अंडर में अब आ गया ये क्षेत्र, यानी यहाँ पे पार्षद का चुनाव होगा। तो आप क्या पार्षद के जो प्रतिनिधि होंगे आपके उनको वोट देंगे, क्या आप उनसे उम्मीद करते हैं कि अब पहले से अच्छा काम होगा?
हाँ जी अब पहले से अच्छा काम होगा जो पार्षद बनाया जाएगा।
तो आपके दिमाग में कोई है जो आपके एक नेता आने वाले समय में आपके लिए हो सकता है, आपके क्षेत्र का कोई जो काम करता हो?
हाँ जी हैं, मेरे एक राजपाल दादा हैं, वही सभासदी लड़ेंगे कलम और वही ये सब कार देखेंगे अगर बनेंगे तो।
चलिए ठीक है, और भी लोगों से हम बात करेंगे। भैया आप भी यहीं के निवासी हैं?
नगर निगम अमराई गाँव।
अमराई गांव से हैं आप। आपके यहाँ की भी बहुत सारी समस्याएं होंगी। पहली बार आपका भी गांव नगर निगम में आया है कि इससे पहले भी था?
नहीं हो गए हैं पैंतीस साल।
पैंतीस साल से नगर निगम में है। वहाँ के पार्षद कौन है?
संत राम गौतम।
काम वाम वहाँ पर होता है कि नहीं होता है?
हाँ कर तो रहे हैं काम सही।
काम कर रहे हैं, लेकिन आप यहाँ पर दुकान लगाते हैं, काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता होता है। आपके बगल एकदम जस्ट नाला है, भरा है, पड़ा है।
नहीं है नाला नहीं है ये नहर है।
जी नहर है, फिर भी साफ सफाई नहीं है इसकी।
हाँ साफ़ सफ़ाई तो अब नहीं है पानी रुक गया तालाब का पानी आता है ना इसमें तो इसलिए जो गंदगी ज़्यादा है।
जी जी। अभी हमने लोगों से बात की, रोड की बड़ी समस्या है यहाँ पर, आने जाने में लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ता होगा।
तो अभी वो भी है जो नहीं है कोई सवारी का भी साधन नहीं है यहाँ तो उसकी भी प्रॉब्लम।
और बाकी और किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है यहाँ के लोग, क्योंकि आप यहाँ पर रहते हैं, जानते होंगे।
हाँ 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 यहाँ अभी कोई अच्छा स्कूल भी नहीं है ना अच्छे अस्पताल है।
चलिए, यहाँ विकास की बहुत ज़रूरत है यहाँ पर। और भी लोगों से हम बात करेंगे जो यहाँ के निवासी हैं, इनसे बात कर लेते हैं। भैया, लोगों ने बताया कि आप यहाँ रहते हैं, आपकी दुकानें हैं।
नहीं हम रहते नहीं दुकान है है गाय
जी, तो आप, आपका वार्ड शामिल हुआ है इस बार पार्षदी के लिए, तो आपको क्या उम्मीदें हैं, आपके क्षेत्र की क्या परेशानियां हैं जो अभी तक नहीं सुलझी हैं?
का बताई परेशानी ही है कोई है नहीं कहीं नहीं लग रही।
परेशानी कोई नहीं है,
और यहाँ हम न का बताई का यहाँ बम बम बना ही बस का।
सब बढ़िया चल रहा है एकदम। क्या नहीं है? नल नहीं है, नल की समस्या है।
ना लल।
तो अगर आने वाले समय में आपको, आपके क्षेत्र को एक पार्षद मिलता है तो आपकी क्या मांग होगी, क्या पूरी करें वो?
का मांगी कहाँ कोई पूरी कर पाई?
कोई नेता आप जनता के लिए नहीं होता है।
मांग कहाँ है मांग मांग कहाँ कोई पूरी पर करी?
लेकिन अगर आप समस्याओं की बात करें तो ना, ये बताया उन्होंने कि नहर है, साफ नहीं है, ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है। पानी भर जाता होगा, बीमारियां फैलती हैं, मच्छर लगते हैं, तो ये तो दिक्कतें हैं।
हाँ हाँ और कही तो है, है ये तो है, है।
लेकिन आप बता रहे हैं कि काम हो गया यहाँ, कोई ज़रूरत नहीं।
<laughs> ना यूँ नहीं बता काम होएगा
हाँ, आप कह रहे हैं कोई समस्या नहीं है।
समस्या बस यहाँ बम्बा हो लग जाए बढ़िया हाइलोजन लग जाए बत्ती लग जाए बस और का।
बस हाँ, लाइटों की बहुत ज़रूरत है यहाँ पर, क्योंकि शाम के समय में बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता। आप क्या कह रहे थे?
साथ में साथ में है।
साथ में ही है, लेकिन आप बताइए आपके हिसाब से क्या दिक्कतें हैं क्षेत्र में, क्या होना चाहिए?
बड़े भैया हमारे बताए वही बात है।
नहीं नहीं, आप अपनी तरफ से भी बताइए, बड़े भैया साथ में ही हैं।
साथ ही में है। बिल्कुल साथ में।
अरे लेकिन आप कुछ तो आपकी परेशानी होगी।
क्या परेशानी जो भैया ने बताया वो हमारी परेशानी है।
चलिए ठीक है, आप नहीं बोलना चाहते कोई बात नहीं। भैया आप भी यहीं के हैं?
नहीं मैं यहाँ का नहीं हूँ।
आप यहाँ के नहीं हैं, आते जाते रहते हैं इस रास्ते से, लेकिन फिर भी आप अगर आते जाते रहे होंगे, आसपास के भी होंगे, परेशानियां यहाँ पर आपको दिखती हैं?
हाँ बस बस बस। हाँ वही सब है पानी धूल गर्दा और यही सब और क्या है।
चलिए हम और लोगों से भी बात करने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि आखिर आ, क्या कहते हैं वो इस क्षेत्र के बारे में, क्या मांग है उनकी। आप भैया यहीं रहते हैं?
बता तो दी ना पापा।
अच्छा, आपकी दुकान है। चलिए और भी लोगों से हम बात कर लेते हैं, पूछ लेते हैं उनसे भी कि आखिर लोगों का क्या कहना है। लगातार हम लोगों से बात करते रहेंगे, अलग-अलग वार्डों में जाते रहेंगे, उनसे उनकी समस्याएं पूछेंगे, उनके जनप्रतिनिधियों तक उनकी बात पहुंचाएंगे। फिलहाल इस एपिसोड को हम यहीं पर विराम देते हैं। अगले एपिसोड में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।